Ram Ram, जय हिंद। तो आज का टॉपिक मतलब बहुत डिमांडिंग ये हमेशा रहा है चर्चा में। <clears throat> कितने सालों से ये टॉपिक के बारे में बात कर लो, इसकी चर्चा कभी ख़त्म नहीं होती इस टॉपिक की। तो वही टॉपिक है आज, हस्तमैथुन Masturbation. Masturbation से हमारी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, Masturbation से हमारी जो वो है बॉडी नहीं बन पाती है, Masturbation से ये वो वो फलाना ढिमका सत्तर चीज़ें, उसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। साइंस क्या कह रहा है और वाकई में brahmacharya के हिसाब से किस चीज़ की तुम रक्षा कर सकते हो। आगे बढ़ने से पहले अगर वाकई बॉडी में अंदर से weakness है, खोखले हो चुके हो, ये खाओ, stamina बूस्टर है हमारा, सब आयुर्वेद मिल जाएंगे तुम्हें। ashwagandha, shilajit, सफ़ेद मूसली, सतावर, कौच बीज, शंखपुष्पी और कुटकी, आंवला, आंवला तो नहीं खैर, ये सारी चीज़ें इसमें तुम्हें मिल जाएंगी जो कि अंदर से तुम्हें पावरफुल बनाएंगी। पंद्रह सौ रुपये का मिलेगा, दो पैकेट आएंगे तुम्हारे घर पे और दोनों पैकेट का प्राइस होगा पंद्रह सौ रुपये, मतलब पंद्रह ही सौ देने, दोनों पैकेट आ जाएंगे। इस नंबर पे पेमेंट करना है सबसे पहले, बिना पेमेंट के हम नहीं भेजते। देखो बहत्तर छः सौ अट्ठासी जीरो पंद्रह अठहत्तर इस नंबर पे भेजोगे और एड्रेस भी भेज देना इसी नंबर पे, तो हम घर सही सलामत तुम्हारे पहुंचा देंगे। अब बात करते हैं तुम्हारे मनपसंद टॉपिक की, जो कि है ये, पढ़ लेना है हस्तमैथुन, जिसको बोलते हैं अंग्रेजी में Masturbation. देखो, जब इजैकुलेट करते हो, मतलब कि जब स्पर्म बाहर निकलता है, जब इजैकुलेट करते हो उसके बाद से प्रक्रिया चालू हो जाती है। मेरे कहने का मतलब है जब आपने एक बार इजैकुलेट किया, नेक्स्ट मिनट से बॉडी आपकी दोबारा स्पर्म बनाने लगती है। ये हो गई साइंस की बात। हम ज़्यादा घुमाते फिराते नहीं है, डायरेक्ट पॉइंट पे आते हैं, इसलिए थोड़ा सा वीडियो को शॉर्ट रखते हैं, शॉर्ट एंड क्रिस्प, ताकि जो चीज़ें हम बताना चाह रहे हैं वो तुम्हारे भेजे में घुसे, बस बाकी जब बातें जाएं बाहर। लैंग्वेज के लिए सॉरी है, सॉरी not sorry है। इजैकुलेट जब करते हुए एक बार, तो उसके नेक्स्ट मिनट में आपकी बॉडी दोबारा से स्पर्म बनाने लगती है, जो कि प्रोसेस चौबीस घंटे का होता है, कई लोगों में कम होता है, लेकिन ये प्रोसेस तब होता है जब आपका डाइट, आपका न्यूट्रिशन ऑन पॉइंट हो, तब ये चीज़ें आपकी ज़्यादा बेहतर रहेंगी। समझ में आ गई? अब आते हैं थोड़े से टॉपिक पे। देखो, जब आप Masturbation करते हो तो लोग बोलते हैं आपकी फिटनेस इंपैक्ट होती है या फिर बॉडी नहीं बना पाते हो। बहुत से बॉडी बिल्डर ऐसे हैं जो आज भी कर रहे हैं, उनकी बॉडी बहुत तगड़ी है बिना इंजेक्शन लिए। देखो, होता क्या है कि फिटनेस या फिर हम बॉडी बिल्डिंग कहें, उसमें खेल किसका होता है? muscle का होता है। हमारी मसल्स बनती हैं ये, ठीक है, मसल्स बनती हैं। अब मसल्स का इससे कोई लेना देना नहीं है डायरेक्ट, लेकिन मसल्स के लिए एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, वो होती है आपका testosterone. ये चीज़ें हम थोड़ा सा अलग बता रहे हैं, ध्यान समझना। testosterone, muscle बनाने के लिए testosterone चाहिए, क्योंकि testosterone एक ऐसा हार्मोन है जो आपको स्ट्रेंथ देता है अंदरूनी। और एक दो स्टडी नहीं, बहुत सारी स्टडीज़ में ये दिखाया गया है कि अगर आप सात दिन का इंटरवल लेते हो, सात दिन अगर आप खुद को रोक के रखते हो, नहीं करते हो इजैकुलेट स्पर्म बाहर, चाहे वो सेक्स के फॉर्म में हो चाहे वो Masturbation के फॉर्म में, समझना जरा, बहुत टेक्निकल चीज़ समझा रहा है। अगर आप 7 दिन रोक के रखते हो खुद को तो testosterone जो है वो आपका वो आपका testosterone स्पाइक होता है, मतलब कि testosterone आपका बढ़ता है। इस चीज़ को थोड़ा सा समझना पड़ेगा। अब इसकी बोर्ड की चीज़ें ख़त्म करते हैं, हम सामने तुम्हें समझाते हैं। देखो, जब तुम 7 दिन के लिए नहीं करते हो तो तुम्हारा 7 दिन के अंदर testosterone इंक्रीज होता हुआ तुम्हें समझ में आने लगेगा, ठीक है। अब 7 दिन में जब समझ में आने लगेगा तो उसका फ़ायदा क्या होगा कि अगले जो 7 दिन होंगे वो और एनर्जेटिक जाएंगे। तो कोशिश ये करो कि जब भी आप नहीं कर रहे हो तो किसी अदर एक्टिविटी में थोड़ा ज़्यादा टाइम दे दो। अगर पढ़ाई कर रहे हो तो और थोड़ी सी पढ़ाई करो, लेकिन ध्यान रखना बॉडी में फिटनेस बहुत ज़रूरी है। कहने का मतलब चाहे running करो, वॉकिंग करो, जिम करो, योगा करो, स्विमिंग करो, साइकिलिंग करो, कुछ भी करो, लेकिन अगर आप इजैकुलेट नहीं कर रहे हो तो आपके अंदर एनर्जी लेवल बढ़े हुए होंगे, ये ध्यान रखना। क्योंकि बहुत से लोगों में ये हुआ है कि अगर उन्होंने इजैकुलेट नहीं किया, मास्टरबेट नहीं किया, तो उनको स्वप्न दोष हो जाता है, जिसको बोलते हैं नाइटफॉल। तो उस चीज़ से अगर बचना है तो अपनी एक्टिविटी को बढ़ा दो, ठीक है। और ये देखोगे, ये वाकई में इसके रिजल्ट हैं कि अगर आप नहीं करते हो 7 से 10 दिन, तो जब आप वर्कआउट करते हो उसमें आपकी इंटेंसिटी हाई रहेगी ही रहेगी, कंफर्म रहेगी इंटेंसिटी हाई, ये फॉर श्योर है, कहीं भी लिख के रख लेना। इसलिए एक बार ट्राई करके देखो। और लोग हमसे पूछते हैं कि भैया कैसे रोके, नहीं रोक सकते हो। लोग कहते हैं कि भैया हम Masturbation कैसे छोड़ें, ये कोई बुरी लत थोड़ी है जो छोड़ोगे। अगर दिन में 3 बार कर रहे हो, मरे धरे हो, फिर तो कुछ बचा ही नहीं तुम्हारे शरीर में। कोशिश ये करो कि अपने आप को थोड़ा तो यहाँ से मजबूत बनाओ, यहाँ से थोड़ा सा मजबूत बनाओ। इसमें कोई ट्रिक काम नहीं आती है कि ये ना खाओ वो ना खाओ, ये सब कुछ काम नहीं आता है। ब्रह्मचर्य में जाओगे वो बात अलग है, लेकिन जब तक यहाँ से मजबूत नहीं होगे Masturbation ये हमेशा चलता रहेगा। इसको यहाँ से थोड़ा मजबूत करना पड़ेगा। और एक बार ट्राई करो कि कुछ दिन का ब्रेक लो, यकीन मानो बेनिफिट्स अगले ही सप्ताह से समझ में आने लगेगा, ये बात का मेरा वादा है। बाकी Masturbation का आपकी musclebuilding से कोई लेना देना नहीं है बहुत ज़्यादा, ठीक है, बस testosterone का लेना देना है जो कि कहीं ना कहीं स्ट्रेंथ में इंपैक्ट डालेगा। आज के वीडियो में बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए Ram Ram, जय हिंद।